Congress पार्टी को आज बहुत बड़ा झटका तब लगा जब Congress के दिग्गज नेता के खिलाफ में Court का बड़ा आदेश जारी किया गया। दरअसल Court का यह फैसला उन्नीस सौ चौरासी में हुए सिख दंगों के दौरान कई लोगों की हत्याओं के मामले में आया है। इन दंगों को लेकर के Congress कितनी ही सफाई क्यों ना दे ले, लेकिन Court का फैसला और Court के सामने जो सबूत पेश किए गए हैं वो कुछ और ही बयां कर रहे हैं। कौन है वो कांग्रेसी नेता और Court ने क्या फैसला सुनाया है, इसे हम विस्तार से जानेंगे इस रिपोर्ट में। और इसके अलावा rahul gandhi को विदेशों में जाकर के ये रोना रोते हुए आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि भारत का मीडिया बिक चुका है, अब फ्रीडम ऑफ प्रेस बिल्कुल भी नहीं बची है। लेकिन अब जब rahul gandhi से एक पत्रकार ने तीखा सवाल पूछा तो Congress पार्टी ने ऐसी नीच हरकत की कि जिसकी जितनी निंदा की जाए वो कम है। दरअसल ये सवाल ऐसा था जिसने Congress के दोहरे चरित्र को पूरी तरह से उजागर करके रख दिया है और सोनिया सेना को ये कतई रास नहीं आया। इन दोनों ही मामलों का इस रिपोर्ट में हम विश्लेषण करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे आग्रह है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। Congress नेता जगदीश टाइटलर की मुश्किलें बढ़ गई हैं क्योंकि जो उनके पुराने जो कांड थे वो अब उनके गले की फांस बन रहे हैं। दिल्ली की एक अदालत ने उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगों के मामले में टाइटलर के खिलाफ में हत्या और अन्य गंभीर अपराधों के दरअसल आरोप तय किए हैं। विशेष न्यायाधीश राकेश सियाल ने यह निर्देश दिया कि Congress नेता टाइटलर को अब इन आरोपों का सामना अदालत में करना होगा क्योंकि उन्होंने इन अपराध के लिए खुद को निर्दोष बताया है। अदालत का यह आदेश सिख विरोधी दंगों से जुड़े एक महत्वपूर्ण मामले के संबंध में आया है। अदालत ने साल उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगों के मामले में शुक्रवार को जगदीश टाइटलर के खिलाफ में हत्या और अन्य अपराधों के आरोप तय किए हैं, लेकिन जगदीश ने आरोपों से इंकार कर दिया है, जिसके बाद में विशेष न्यायाधीश राकेश सियाल ने निर्देश दिया है कि Congress नेता टाइटलर द्वारा अपराध के लिए दोषी न होने की बात स्वीकार करने के बाद में उन्हें मुकदमे का सामना करना पड़ेगा। उन पर मुकदमा चलाने के लिए पर्याप्त सबूत हैं। इससे पहले दोस्तों तीस अगस्त को अदालत ने कहा था कि Congress नेता टाइटलर के खिलाफ में आरोप तय करने के लिए पर्याप्त सबूत हैं। इस मामले में एक गवाह ने आरोप लगाया है कि एक नवंबर उन्नीस सौ चौरासी को टाइटलर ने गुरुद्वारा पुल बंगश के पास में एक सफेद एम्बेसडर कार से उतर करके भीड़ को उकसाया था। गवाह के मुताबिक टाइटलर ने भीड़ से कहा कि सिखों को मारो, उन्होंने हमारी मां को मार डाला है। ये सब कुछ इंदिरा गांधी की मौत के बाद हुआ था, जिसके बाद में हिंसा भड़क गई और उस उकसावे का परिणाम तीन लोगों की हत्या के रूप में सामने आया। अदालत ने टाइटलर के खिलाफ में हत्या, गैरकानूनी सभा, दंगा, विभिन्न समूह के बीच में दुश्मनी को बढ़ावा देने, घर में अतिक्रमण और चोरी जैसे गंभीर अपराधों के तहत आरोप तय किए हैं। इन सभी आरोपों के तहत अब टाइटलर को कानूनी प्रक्रिया से गुजरना होगा, जहां उन पर मुकदमा चलेगा। उन्नीस सौ चौरासी में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या के बाद पूरे देश में सिख विरोधी दंगे भड़क उठे थे, जिसमें दिल्ली सबसे पहले और सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ था। इन दंगों में हजारों सिखों की हत्या कर दी गई थी और सैकड़ों गुरुद्वारों और घरों को लूटा व जलाया गया था। Congress के कई नेताओं पर इन दंगों में शामिल होने और भीड़ को उकसाने के आरोप लगे थे, जिनमें से एक प्रमुख नाम जगदीश टाइटलर का भी है। जगदीश टाइटलर Congress पार्टी के एक वरिष्ठ नेता हैं। उनका राजनीतिक करियर कई दशकों का है और वो दिल्ली में कई बार सांसद रह चुके हैं। टाइटलर का नाम उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगों के बाद से विवादों में रहा है, जब उन पर आरोप लगे कि उन्होंने दंगों के दौरान सिख समुदाय के खिलाफ में भीड़ को भड़काने का काम किया है, सिख लोगों को मारने के लिए भीड़ को उकसाया है। टाइटलर का जन्म 11 जनवरी 1944 को हुआ था। उन्होंने अपनी शुरुआत शिक्षा दिल्ली में प्राप्त की और भारतीय राजनीति में Congress के टिकट पर प्रवेश किया। 1980 के दशक में टाइटलर दिल्ली की राजनीति में उभरे और केंद्र सरकार में भी मंत्री रहे। हालांकि सिख दंगों से जुड़ी विवादित घटनाओं के कारण उनका राजनीतिक करियर कई बार प्रभावित हुआ है। उनके खिलाफ में आरोपों के चलते Congress ने भी कई बार उन्हें जिम्मेदार पदों से हटाया है। जगदीश टाइटलर के खिलाफ में अदालत का ये आदेश न केवल सिख दंगों से जुड़े मामले को लेकर के है, बल्कि सुर्खियों में लाता है, बल्कि देश की न्यायिक प्रणाली में विश्वास को भी प्रबल करता है। हालांकि टाइटलर ने खुद को निर्दोष बताया है, लेकिन अब उन्हें अदालत में मुकदमे का सामना करना होगा। यह देखना महत्वपूर्ण होगा कि इस मामले का कानूनी परिणाम क्या होता है, क्योंकि यह कितना पुराना मामला हो चुका है और ये दरअसल क्या ये फैसला सिख विरोधी दंगों के पीड़ितों के लिए न्याय की दिशा में एक कदम साबित होगा। अब बात कर लेते हैं Congress की नीच हरकत की। दरअसल Congress नेता rahul gandhi विदेश में जाकर के अफवाह उड़ाते हैं कि भारत की मौजूदा सरकार के शासन में देश में पत्रकारिता की स्वतंत्रता एक तरीके से खत्म हो चली है। वो अपनी हर अमेरिकी यात्रा में इस बात को दोहराते रहे हैं, लेकिन rahul gandhi की टीम के लोग ही मनमाफिक सवाल नहीं पूछने पर पत्रकारों के साथ में मारपीट करते हैं और उनके मोबाइल फोन तक छीन लेते हैं। इंडिया टुडे के पत्रकार के साथ में अमेरिका में ऐसा हुआ था। दरअसल rahul gandhi की हालिया अमेरिकी यात्रा के दौरान इंडिया टुडे के एक जर्नलिस्ट रोहित शर्मा के साथ में ऐसा ही हुआ। उन्होंने इंडियन ओवरसीज कॉन्फ्रेंस यानी कि आईओसी के चेयरमैन सैम पित्रोदा से बांग्लादेश के हिंदुओं के खिलाफ में हो रही हिंसा को लेकर के सवाल किया तो वहां पर बैठे Congress समर्थक लोगों ने पत्रकार का मोबाइल फोन लिया और फुटेज को डिलीट करने के लिए धमकाने लगे। कहा जा रहा है कि ऐसा करने वालों में rahul gandhi के निजी सचिव अलंकार भी शामिल थे। एक ट्विटर यूजर अंकुर, अ, सिंह ने इसको लेकर के पोस्ट किया है। उन्होंने कहा कि अलंकार ने इंटरव्यू सीधे तौर पर रोक दिया, रिकॉर्डिंग डिलीट करने के लिए कहा, पत्रकार ने मना कर दिया तो अलंकार ने उनका आईफोन छीन लिया और उनकी गर्दन पकड़ ली। इसके बाद में फोन को जबरन अनलॉक करके रिकॉर्डिंग डिलीट कर दी गई। इंडिया टुडे के पत्रकार रोहित शर्मा ने इस पूरे वाक्य को बताया है। उन्होंने लिखा है कि वो 7 सितंबर 2024 को भारत के विपक्ष के नेता rahul gandhi की बहुप्रतीक्षित यात्रा को कवर करने के लिए अमेरिका के डलास शहर में स्थित टेक्सास गए थे। यहां पर rahul gandhi आने वाले थे और भारतीय प्रवासियों, छात्रों, प्रेस और कैपिटल हिल के नेताओं के साथ में दरअसल मुलाकात करने वाले थे। शर्मा ने इंडिया टुडे पर लिखे अपने लेख में बताया कि अपनी तैयारी के हिस्से के रूप में मैंने इंडियन ओवरसीज कॉन्फ्रेंस यानी कि आईओसी के अध्यक्ष सैम पित्रोदा से संपर्क किया। मैंने पहले भी उनका इंटरव्यू लिया है। सैम पित्रोदा इंटरव्यू देने के लिए तैयार हो गए और तकरीबन शाम साढ़े सात बजे मैं टेक्सास के इरविंग में दरअसल रिट्स कार्टना में पहुंचा था। वहां पर मुझे सैम के विला में ले जाया गया, जहां पर तकरीबन 30 लोग बैठे हुए थे, जिनमें भारत से आए कुछ लोग भी शामिल थे। इसके बाद मैं पत्रकार शर्मा इंटरव्यू रिकॉर्ड करने के लिए अपना फोन सेट किया और rahul gandhi की यात्रा पर चर्चा करने लगे थे। इस दौरान सैम पित्रोदा ने उनके 4 सवालों का सहजता से जवाब दिया। उन्होंने अंतिम सवाल पूछा कि क्या rahul gandhi अमेरिकी सांसदों के साथ में अपनी बैठकों के दौरान बांग्लादेश में मारे जा रहे हिंदुओं का मुद्दा उठाएंगे। इस सवाल का जवाब देने से पहले सैम पित्रोदा ने कहा कि ये rahul gandhi और सांसदों पर निर्भर है कि वो तय करें कि क्या प्रासंगिक है और मैं उनकी ओर से नहीं बोल सकता। लेकिन इस बीच वहां पर बैठे लोग हंगामा करने लगे। कमरे में मौजूद एक व्यक्ति ने चिल्लाकर के कहा कि यह सवाल विवादास्पद है। वहां पर मौजूद अन्य लोग भी उस व्यक्ति की हां में हां मिलाने लगे। रोहित शर्मा ने कहा कि rahul gandhi की टीम के एक सदस्य ने मेरा फोन छीन लिया और चिल्लाने लगा, बंद करो, बंद करो। इंटरव्यू बंद करने के बाद में उन्होंने आगे कहा कि सैम पित्रोदा भी मेरी तरह घबराए हुए थे और लोगों को शांत करने की अपील कर रहे थे। हालांकि rahul gandhi की टीम के लोग एवं समर्थकों ने उनकी बात नहीं मानी और मेरी माइक छीनने लगे। मैंने विरोध किया और उनको मोबाइल की रिकॉर्डिंग बंद करने, उन्होंने दरअसल मोबाइल की रिकॉर्डिंग बंद कर दी। इस हंगामे के बीच ही सैम पित्रोदा को rahul gandhi से मिलने के लिए एयरपोर्ट ले जाया गया। हालांकि कमरे में कम से कम 15 लोग रह गए थे और जो इंडिया टुडे के जर्नलिस्ट हैं उन्होंने कहा कि उन्होंने मुझसे इंटरव्यू से अंतिम प्रश्न हटाने के लिए कहा। मैं उन्हें समझाता रहा कि प्रश्न में कुछ भी विवादास्पद नहीं है और उनकी हरकतें गलत हैं। इसके बावजूद भी।
वो लगातार अड़े रहे और मेरा फोन लेकर के उसमें खोजबीन करने लगे। इसके बाद में उन लोगों ने उस इंटरव्यू को पत्रकार की फोटो लाइब्रेरी से डिलीट कर दिया, लेकिन वो डिलीट फोल्डर में रह गया और उसे खोलने के लिए पत्रकार के फेस आईडी की जरूरत थी। रोहित शर्मा ने बताया कि जब मैं वहां पर बैठा था तो दो आदमी मेरे बगल में खड़े थे, उनमें से एक ने चुपके से मेरा फोन मेरे चेहरे के पास में लाया और मेरी सहमति के बिना उसे अनलॉक कर दिया। इसके बाद में उन्होंने डिलीट किए गए फोल्डर से इंटरव्यू को डिलीट करना शुरू कर दिया। आईक्लाउड भी चेक किया, उन्हें ऐसा लगा कि रिकॉर्डिंग वहां पर सेव ना हो। रिकॉर्डिंग के दौरान फोन दरअसल एयर, एयरप्लेन मोड में था, इसलिए वीडियो सिंक नहीं हो पा रहा था। इस तरह वो लगभग आधे घंटे तक हर तरीके की हरकत करने के बाद में शांत बैठ गए। हालांकि इसके बाद भी वो फोन नहीं लौटाया उन्होंने और उसे चार दिनों तक अपने पास में रखा। इस तरीके से इंडिया टुडे के वॉशिंगटन स्थित संवाददाता रोहित शर्मा के साथ में rahul gandhi की टीम के लोगों ने जबरदस्ती की और प्रेस की स्वतंत्रता को हर तरीके से कुचलने की कोशिश की। हालांकि रोहित शर्मा के जिस सवाल को लेकर के ये बवाल वहां पर मच गया, सैम पित्रोदा जहां पर रुके हुए थे, उस सवाल को उनके ही एक मित्र ने rahul gandhi से पूछ लिया और Congress ने इसे अपने एक्स हैंडल पर इसे पोस्ट भी किया है। तो अब Congress पार्टी भले ही अपनी सफाई में कुछ भी जो है पेश करने की कोशिश करे अपने ट्विटर, ट्विटर हैंडल के जरिए, लेकिन जो इंडिया टुडे के जर्नलिस्ट के साथ में वॉशिंगटन में ये जो हरकत की गई है, जो rahul gandhi वहां पर जाकर के इस तरीके की जो है, आ, आपने अक्सर देखा होगा स्टेटमेंट देते हुए दिखाई देते हैं कि जो इंडियन मीडिया है वो पूरी तरीके से अब मोदी की गुलाम बन चुकी है। जो फ्रीडम ऑफ प्रेस है वो पूरी तरीके से खत्म हो चुका है इंडिया में। लेकिन जब एक जर्नलिस्ट उनसे सवाल पूछता है तो rahul gandhi की ये प्रतिक्रिया, rahul gandhi के समर्थकों की प्रतिक्रिया दरअसल ये साफ तौर पर दिखाती है कि उन्हें उन्हीं सवालों के जवाब देने हैं जो Congress को सूट करते हैं, Congress को सियासी फायदे दिलवाते हैं। तो अब rahul gandhi का जो दोहरा चरित्र है वो पूरी तरीके से एक्सपोज हो चुका है। Congress की ये नीच हरकत लोगों के सामने आ चुकी है। इस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जैसे ही मैं कोई नया अपडेट लेकर के आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले।